दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 2001 में आई अनिल कपूर की नायक और बॉबी देओल की आशिक, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे सनी देओल की फर्ज़। इन तीनों फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे और जानेंगे इनके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर इनकी परफॉर्मेंस तक, और साथ ही साथ हम आपको बताने वाले हैं कि इन तीनों फिल्मों ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और किस फिल्म ने मारी थी बाजी। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं नायक फिल्म के बारे में। 7 सितंबर 2001 को रिलीज की गई थी ये फिल्म और इस फिल्म में अनिल कपूर, रानी मुखर्जी, अमरीश पुरी मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे एस शंकर। बजट इस फिल्म का हाई था, तकरीबन 21 करोड़ रुपए के बजट में बनाई गई थी फिल्म नायक। बात करें ओपनिंग डे की तो ओपनिंग डे भी इस फिल्म ने तकरीबन पिचासी लाख रुपए की की थी। बात करें box office India life time की तो 11 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था इस फिल्म ने इंडिया में और पूरे वर्ल्ड में 21 करोड़ रुपए की कमाई की थी इस फिल्म ने, और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आशिक फिल्म के बारे में। 26 जनवरी 2001 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। बॉबी देओल, करिश्मा कपूर इस फिल्म में मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे इंद्र कुमार। बजट इस फिल्म का तकरीबन 8 करोड़ रुपए था। बात करें ओपनिंग डे की तो 90 लाख रुपए की शानदार कमाई की थी इस फिल्म ने अपने पहले दिन। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर भी 11 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 19 करोड़ रुपए का कारोबार किया था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। चलिए दोस्तों, फर्ज फिल्म के बारे में बात करते हैं। 12 जनवरी 2001 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। जैकी श्रॉफ, प्रीति जिंटा, सनी देओल इस फिल्म में मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे राज कंवर। बजट इस फिल्म का तकरीबन 10 करोड़ रुपए था। बात करें ओपनिंग डे की तो सनी देओल को उस टाइम बेहद पसंद करते थे लोग। 1 करोड़ 10 लाख रुपए का शानदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था इस फिल्म ने और पूरे इंडिया में जो लाइफ टाइम इस फिल्म ने कलेक्शन किया था वो था तकरीबन 12 करोड़ रुपए के आसपास। बात करें पूरे वर्ल्ड की तो 20 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी इस फिल्म ने और ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों, अगर बात करें ओपनिंग डे की तो यहाँ पर सनी देओल की फिल्म ने बाजी मारी है। 1 करोड़ 10 लाख रुपए का शानदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और मुझे अगर बात करूँ इन तीनों फिल्मों में तो फ़र्ज़ और आशिक और नायक तीनों फिल्में पसंद है, बहुत अच्छी लगती है, जितनी बार भी देखो फिल्मों में मज़ा आता है। और आपको इन फिल्मों में कौन सी फिल्म पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.